Hello everyone, welcome to Rita Arora recipes channel. आज मैं आपके साथ बहुत ही टेस्टी, चटपटी, कुरकुरी और एकदम करारी पैटीज़ की रेसिपी शेयर कर रही हूँ जो बिल्कुल अलग है। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमने लिए हैं पाँच से छः मीडियम साइज़ के आलू। इसे हम ग्रेट कर लेंगे। आप चाहें तो इन्हें अच्छे से मैश भी कर सकते हैं। ये हमने सारे आलूओं को ग्रेट कर लिया है। अब हम इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। एक चौथाई छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर डालेंगे, आधी छोटी चम्मच चाट मसाला और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये आलूओं का मिक्सचर तैयार है। अब हम इसकी स्टफिंग की तैयारी करेंगे। स्टफिंग के लिए हमने यहाँ पर लिए हैं आधा कप उबले हुए मटर हैं ये, और इन्हें इस बॉल में डाल देंगे। इसे हल्का सा मैश कर लेंगे। आप चाहें तो हाथ से कर सकते हैं, चाहे तो इस तरह से मैशर से भी मैश कर सकते हैं। अब हम इसमें एक छोटे साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज डाल देंगे। प्याज ऑप्शनल है, अगर आप नहीं खाते हैं तो आप ना डालें। एक हरी मिर्च डाल देंगे बारीक कटी हुई। दो बड़े चम्मच हरा धनिया बारीक कटा हुआ डालेंगे। एक छोटी चम्मच अदरक ग्रेट करके डाल देंगे। नमक डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। आधी छोटी चम्मच चाट मसाला, एक चौथाई छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच या फिर टेस्ट के अकॉर्डिंग लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। आधी छोटी चम्मच भुना हुआ जीरे का पाउडर डालेंगे। एक छोटी चम्मच नींबू का रस डालेंगे। इससे इसका टेस्ट दुगना हो जाएगा, तो आप इसे ज़रूर डालें। एक बड़ा चम्मच क्रश की हुई रोस्टेड मूंगफली डाल देंगे। अगर आपके पास रोस्टेड मूंगफली ना हो तो आप कच्ची मूंगफली को रोस्ट कर सकते हैं या फिर इसकी जगह आप काजू भी तोड़कर डाल सकते हैं, यानी काजू के टुकड़े भी डाल सकते हैं। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये हमारी चटपटी और हेल्दी और टेस्टी स्टफिंग बनकर के तैयार है। अब हम एक स्लरी तैयार करेंगे। इसके लिए हम एक बॉल में एक चौथाई कप मैदा लेंगे। इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा सा नमक डालेंगे। एक चौथाई छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। थोड़ा सा पानी डालकर इसका एक बैटर तैयार कर लेंगे। आप ध्यान रखें इसमें लम्स या गुठलियाँ बिल्कुल भी ना हो। और ये जो बैटर है ना तो बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो ना बहुत ज़्यादा पतला। ये देखिए, आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं। ये जो पैटीज़ को अच्छे से कोट करे, इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी होनी चाहिए। अब हम एक बाउल में ब्राउन ब्रेड क्रम्स ले लेंगे। ये ब्रेड क्रम्स बनाने के लिए आप बची हुई ब्रेड या फिर ताज़ी ब्रेड को ग्राइंडर जार में पीस लें और उसके बाद उसे प्लेट में डालकर एक दिन के लिए सुखा लें, तो आपके ये ब्रेड क्रम्स तैयार हो जाते हैं। और इसी तरह से आप वाइट ब्रेड से भी ब्रेड क्रम्ब तैयार कर सकते हैं। अब हम आलू के मिश्रण में से थोड़े से आलू लेंगे, उसे हाथों पर रखकर इस तरह से हल्का सा फ्लैट करेंगे। किनारों से इसे हल्का सा प्रेस करते हुए, ताकि किनारों से थोड़ा सा पतला रहेगा और बीच में से हल्का सा मोटा, और इसे बीच में से थोड़ी सी जगह बनाएंगे।
अब हम इसके अंदर थोड़ी सी मटर की स्टफिंग रखेंगे और इसे चारों तरफ से आलू से अच्छे से कवर कर देंगे और फिर हाथों के बीच हल्का हल्का प्रेस करते हुए इसे एक पैटी की शेप देंगे इस तरह से। इस तरह से हम इसे अच्छे से बाइंड भी कर लेंगे और अब हम इसे मैदे के घोल में डालकर मैदे के घोल से इसे अच्छे से कोट कर लेंगे। मैदे के घोल से अच्छे से कोट करने के बाद हम इसे ब्रेड क्रम्स के बॉल में डालेंगे और अब हम इसे ब्रेड क्रम्स से अच्छे से कोट कर लेंगे। ऐसा करने से इसके ऊपर एक अच्छी सी लेयर आ जाती है और जब आप इसे फ्राई करेंगे तो ये बिल्कुल भी फटेंगे नहीं या फैलेंगे नहीं। ब्रेड क्रम्ब से निकाल कर हम इसे वापस हल्का हल्का सा प्रेस करेंगे ऊपर से, मतलब इसे ताकि जो ब्रेड क्रम्स हैं वो बैटर से अच्छे से चिपक जाए और जब आप इसे फ्राई करें तो ज़्यादा ब्रेड क्रम्स आपके ऑयल में नहीं जाएंगे। अब हमने ऑयल पहले ही अच्छे से गर्म कर लिया है। गैस का फ्लेम हम मीडियम कर देंगे और इसमें ये पैटीज़ डाल देंगे और मीडियम फ्लेम पर हम इन्हें फ्राई करेंगे। आप चाहें तो इन्हें शैलो फ्राई भी कर सकते हैं या फिर सिर्फ दो चम्मच ऑयल में आप इसे तवे पर भी सेक सकते हैं, तब भी इसका टेस्ट उतना ही बढ़िया और टेस्टी आता है। एक साइड से अच्छे से फ्राई हो चुकी हैं तो अब हम इन्हें आराम से पलट देंगे और दूसरी साइड से भी गोल्डन कलर आने तक इन्हें फ्राई कर लेंगे। और ये देखिए सारी पैटीज़ फ्राई हो चुकी हैं, इन पर अच्छा सा गोल्डन कलर आ चुका है। तो अब हम इन्हें टिश्यू पेपर पर निकाल लेंगे। और ये देखिए बहुत ही ज़्यादा क्रंची हैं। और ये मैं आपको एक तोड़कर दिखाती हूँ, अंदर से देखिए कितनी ज़्यादा टेस्टी और डिलीशियस लग रही हैं और खाने में तो ये लाजवाब हैं। और अब हम इन्हें सर्व करेंगे। सर्व करने के लिए सर्विंग प्लेट में सबसे पहले हम धनिया पुदीना की चटनी डालेंगे, इसे हल्का सा फैला लेंगे। अब इसके ऊपर अमचूर की खट्टी मीठी चटनी डालेंगे और इन दोनों चटनी की रेसिपीज़ मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ, आप वहाँ चेक कर सकते हैं। इसके ऊपर ये कुरकुरी और टेस्टी पैटीज़ रखेंगे। वापस थोड़ी सी धनिया पुदीना की चटनी डालेंगे और थोड़ी सी अमचूर की खट्टी मीठी चटनी। इसके बाद हम डालेंगे थोड़ा सा मूली का लच्छा, आप चाहें तो इसके ऊपर प्याज भी डाल सकते हैं। थोड़ी सी मूंगफली क्रश करके डाल देंगे और हरा धनिया डाल देंगे। और आ रहा है ना एकदम मुंह में पानी, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हैं, बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस और कुरकुरी और क्रिस्पी भी हैं। तो आप इस रेसिपी को अपने घर में ज़रूर ट्राई करें और अपने अनुभव हमारे साथ ज़रूर शेयर करें। और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो हमारे चैनल Rita Arora Recipes को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिए और पास ही लगे बेल आइकन पर ज़रूर प्रेस कर दें ताकि आपको नए वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें।